शब्द विचार। मित्रों, करते हैं शब्द विचार। और शब्द विचार में हम क्या विचार करने वाले हैं? हम विचार करेंगे कि शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई, उसकी रचना कैसे है, प्रयोग कैसे करते हैं और अर्थ। इन आधारों पे शब्द का जो वर्गीकरण है उसको समझेंगे। आइए समझते हैं इस चार्ट से। चार्ट मैंने आपके लिए बनाया है, बताइएगा कैसा बना है। अच्छा लगे तो कमेंट जरूर कीजिएगा कि सर बहुत अच्छा बना है। देखिए शब्द भेद, शब्द भेद पे ध्यान दीजिए। शब्द भेद के ऊपर लिखा है मैंने उत्पत्ति। उत्पत्ति मतलब होता है कि शब्द कहाँ से आए, शब्द पैदा कहाँ से हुए, किसी भाषा से लिए गए होंगे हिंदी में जो आए, क्योंकि हिंदी तो अभी की भाषा है, कोई बहुत पुरानी भाषा तो नहीं है। तो शब्द की उत्पत्ति हिंदी भाषा में कैसे हुई, तो आइए समझते हैं। तो तत्सम शब्द एक है तत्सम। तत्सम शब्द वो शब्द हैं जो संस्कृत से डायरेक्ट हिंदी में आए, संस्कृत से हिंदी में आ गए। सेम जैसे आम्र है, अग्नि है, पवन है, ये डायरेक्टली हिंदी में आ गए। कुछ कन्वर्ट होके आए, आम्र भी कन्वर्ट होके आम बना, अग्नि का आग बना। तो कई बार अग्नि लिखने को मिलता है, कई बार आग देखने को मिलता है। तो अग्नि या आम्र आता है तो तत्सम हो जाएगा, और अग्नि और आम आता है तो तद्भव हो जाएगा। तो मित्रों तत्सम और तद्भव की कहानी आप समझ गए। आइए चलते हैं, अब समझते हैं देशज और विदेशज। देशज शब्द जो अपनी लोकल भाषा है ना, बघेली है, बुंदेली है, मालवी है, निमाड़ी, यहाँ से जो शब्द आए हिंदी में वो देशज है। जैसे लोटा है, खटिया है, ये सब क्या है, देशज, देश से आए हैं देशज। आज मतलब पैदा होना, देश से आए हैं मतलब देशज, देश से पैदा हुए। विदेशज जो विदेश से आए हैं, जैसे कोर्ट है, कचहरी है, अस्पताल है, है ना, स्कूटर है, इस तरह के वर्ड जो हिंदी में देखने को मिलते हैं वो कहाँ से आए हैं? अलग अलग भाषाओं से, अरबी, फारसी, तुर्की, अंग्रेजी, यहाँ से आए हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, विदेशज। तो उत्पत्ति के आधार पर चार तरह के शब्द होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। मित्रों अब चलिए, अब चलिए चलते हैं रचना के आधार पर। देखिए रचना के आधार पर यौगिक है, रूढ़ है, योग रूढ़ है। यौगिक रूढ़, योग रूढ़। रूढ़ क्यों बोलते हैं? रूढ़वादी सुने, बहुत रूढ़वादी आदमी है यार, वो तो बहुत जड़ आदमी। रूढ़वादी मतलब जिसका अर्थ फिक्स हो गया, जड़ हो गया, इनर्शिया है जिसमें। घर, घर का मीनिंग फिक्स है, घर का मीनिंग फिक्स है जहां हम रहते हैं, तो ये रूढ़ है, है ना। अब इसी रूढ़ से यौगिक और योग रूढ़ बनता है, यौगिक और योग रूढ़ बनता है। जैसे अगर मैं एक वर्ड लेता हूँ शिक्षा, शिक्षा का अर्थ रूढ़ है। अब आलय अगर लगा दूं, आलय का अर्थ भी क्या है, फिक्स है। आलय मतलब स्थान होता है किसी चीज़ का। तो शिक्षालय या देव से देवालय, देव का मतलब फिक्स है, आलय का मतलब फिक्स है, लेकिन दोनों को जोड़ देंगे तो एक दूसरा वर्ड निकल आएगा, देवालय जहाँ देवता रहते हैं, मंदिर को बोलते हैं। शिक्षालय जहाँ शिक्षा मिलती है, स्कूल है, कॉलेज है, ये सब क्या है, यौगिक है। क्या है, यौगिक है। इसका अर्थ क्या हो जाता है, इसका अर्थ इन दोनों के समन्वय से एक नया अर्थ निकलता है। देव जहाँ रहते हैं या शिक्षा जहाँ मिलती है वो है देवालय या शिक्षालय। इसी तरह आप देखिए योग रूढ़, योग रूढ़, योग भी है रूढ़ भी है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि दशानन को देखिए, दशानन दो रूढ़ शब्द से बना है, दश और आनंद। दस मतलब, दस मतलब तो पता है दस, आनंद मतलब होता है सिर, आनंद या आनंद मतलब सिर। तो दस सिर वाला, अब किसी को भी तो नहीं कह सकते हैं दस आनंद, कोई अगर दस सिर होते नहीं किसी के, पर मान लीजिए किसी के हो दशानन, तो दशानन नहीं कहलाएगा। दशानन किसी एक व्यक्ति के लिए रूढ़ हो गया है, वो है रावण। रावण के लिए, रावण के लिए फिक्स हो गया है। इसी तरह त्रिलोचन, तीन आंख वाले, तो तीन आंख वाले त्रिलोचन किसके लिए फिक्स है? भगवान शंकर के लिए, भगवान शंकर के लिए फिक्स है त्रिलोचन। वैसे तो आप देखे होंगे कई बार आजकल जेनेटिक कई डिफॉर्मिटीज़ की वजह से कई पशुओं में देखा गया है, कई बार ऐसा केस देखने को मिलता है कि तीन आँख या चार आँख, तो वो क्या है, क्या उसको आप त्रिलो-, त्रिलोचन बोल देंगे? नहीं बोलेंगे। त्रिलोचन का मीनिंग फिक्स है किसके लिए? भगवान शंकर के लिए फिक्स है। तो देखिए कुछ जो है लंबोदर, लंबोदर देखिए लंबा हो उदर जिसका, किसके लिए फिक्स है? गणेश जी के लिए। तो मीनिंग फिक्स है। आप किसी बहुत लोगों का उदर लंबा है, उदर बहुत लोगों का लंबा है, तो क्या सब वो लंबोदर हो जाएंगे? नहीं होंगे। तो समझ में आया मित्रों, रूढ़ यौगिक योग रूढ़, ये रचना के आधार पर रूढ़ यौगिक योग रूढ़, रूढ़ यौगिक और योग रूढ़। आइए आइए समझते हैं अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर एक तो सार्थक और निरर्थक होते ही हैं, लेकिन उससे एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनते। सार्थक और निरर्थक ये क्या होता है? सार्थक मतलब इसका अर्थ हो, जैसे मैंने बोल दिया मोबाइल, इसका अर्थ है शिक्षा, अर्थ है। और कुछ ऐसे वर्ड है ना स्लैंग टाइप की, या वैसे हम बोल देते हैं, इसका कोई अर्थ नहीं, मानक अर्थ नहीं। जैसे वहीं ऐसे बोल देते हैं ना, वहीं इस तरह के, पानी वानी, वानी, अब वानी का कोई अर्थ नहीं, लेकिन साथ में बोल देते हैं, तो ये निरर्थक शब्द हो जाते हैं। तो ये इससे क्वेश्चन नहीं बनते। क्वेश्चन किससे बनते हैं? देखिए अर्थ के आधार पर ये जो मैंने वर्गीकृत किया है इससे बनते हैं। एकार्थी, ऐसे शब्द जिनका एक ही अर्थ है, कुछ शब्द का एक ही अर्थ होता है, कुछ का बहुत सारे अर्थ होते हैं। तो एकार्थी, अनेकार्थी, इन सब की लिस्ट है, मैं पढ़ाऊंगा। समानार्थी जो पर्यायवाची शब्द है, पर्यायवाची शब्द है। विपरीतार्थी जो विलोम शब्द है। तो एकार्थी, अनेकार्थी, समानार्थी और विपरीतार्थी। तो एकार्थी में एक ही अर्थ होता है, अनेकार्थी के कई अर्थ होते हैं, समानार्थी के कई वर्ड ऐसे हैं जिसके एक ही मीनिंग है, जैसे कमल है, पंकज है, जलज है ना। विपरीतार्थी जो विलोम होता है, इसको तो अलग से पढ़ेंगे हम, लिस्ट से पढ़ेंगे। आप समझ लीजिए अर्थ के आधार पर चार टाइप के होते हैं। अब प्रयोग के आधार पर देखिए, प्रयोग के आधार पर विकारी, अविकारी। विकारी मतलब जिसमें विकार आ जाए, परिवर्तन हो जाए, उसको क्या कहते हैं? विकारी। तो ये कौन-कौन से वर्ड हैं? ये है सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण और क्रिया। ये कैसे परिवर्तन होता है? देखिए सर्वनाम को देखिए, पहले क्या लिखा, मैं, मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ। और अगर मैं कहूँ कि मुझे खाना चाहिए, मुझे खाना चाहिए, या मुझे मोबाइल चाहिए, या मुझे पानी चाहिए, कुछ मुझे चाहिए, मुझे कपड़ा चाहिए, तो मुझे आ गया, मैं का कन्वर्शन हो गया किसमें? मुझे, मैं का कन्वर्जन मुझे में हो गया। ये मेरा घर है, मैं से मेरा बन गया। तो सर्वनाम चेंज हो रहा ना, सर्वनाम चेंज हो रहा, किस हिसाब से चेंज हो रहा? उसकी काल, जो सेंटेंस का काल है, टेंस है, उसके हिसाब से चेंज होता है, सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है। तो बहुत सारे कारक हैं जो सर्वनाम को चेंज करते हैं, तो इसलिए इसे क्या कहेंगे? विकारी कहेंगे।
ऐसे संज्ञा, संज्ञा भी चेंज होता है। जैसे गाड़ी है तो गाड़ी जा रही है, गाड़ी जा रही है, सीटी बजा रही है, आप सुने होंगे गाना। तो गाड़ी जा रही है, अगर बहुत सारी गाड़ी हैं तो गाड़ियाँ जा रही हैं, गाड़ियाँ जा रही हैं, तो ये क्या हो गया, इसमें भी विकार आ गया ना, गाड़ी चेंज हो गया गाड़ियाँ में, अलग अलग स्थिति में। ऐसे विशेषण, वह लड़का बहुत अच्छा है, वह लड़का बहुत अच्छा है, वह लड़की बहुत अच्छी है, तो कहीं अच्छा बोल रहे हैं, कहीं अच्छी है, वो लोग बहुत अच्छे हैं, अच्छे हैं, तो अच्छी, अच्छा, अच्छे, विकार आ रहा ना, तो ये भी हो जाएगा क्या, विकारी। क्रिया, दौड़ना, वह दौड़ता है, वह दौड़ती है, वे दौड़ते हैं, इसमें भी विकार आ रहा है। तो जहाँ भी विकार आ जाए वो हो जाएंगे विकारी। कौन कौन से हैं? सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण और क्रिया। सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण और क्रिया। सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण और क्रिया। अब आइए देखिए अविकारी, अविकारी जिसमें विकार नहीं आता, जिसमें चेंज नहीं आते, हर सेंटेंस में वैसे ही बने रहते हैं, उनको बोलते हैं अविकारी। कौन कौन से हैं? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। क्या होते हैं? चलिए, क्रिया विशेषण क्या होते हैं? जो क्रिया की विशेषता बताएं। जैसे राम, श्याम दौड़ता है, श्याम दौड़ता है तो कैसे दौड़ता है? धीरे धीरे दौड़ता है, बहुत तेज दौड़ता है, कैसे दौड़ता है? तो दौड़ने की जो विशेषता बताए, दौड़ने की जो विशेषता बताए वो क्या होगा? क्रिया विशेषण। तो अब क्रिया विशेषण चेंज नहीं होता। अगर मैं कहूँ रोहन धीरे धीरे दौड़ता है या रोशनी धीरे धीरे दौड़ती है, तो दौड़ना में तो चेंज हो रहा, दौड़ता है दौड़नी, लेकिन धीरे धीरे में चेंज नहीं हो रहा। ऐसा नहीं है कि रोहन धीरे धीरे दौड़ता है और रोशनी धीरे धीरे दौड़ती है, ऐसा तो नहीं है, धीरे धीरे नहीं होता, धीरे ही होता है। इसी तरह कोई और शब्द ले लीजिए, रोहन बहुत तेज है, रोशनी बहुत तेज है, तो दोनों के लिए क्या तेज ही उपयोग हुआ ना, तेज ही उपयोग हो रहा। या फिर एक और ले लीजिए, रोहन बहुत सुंदर लिखता है और रोशनी बहुत सुंदर लिखती है, तो सुंदर ही दोनों के लिए उपयोग हुआ क्रिया विशेषण। रोहन बहुत सुंदर लिखता है और रोशनी बहुत सुंदर लिखती है, ऐसा तो नहीं कि रोहन बहुत सुंदर लिखता है और रोशनी बहुत सुंदरी लिखती है। तो क्रिया विशेषण जो शब्द हैं वो क्या है? अविकारी हैं, वो चेंज नहीं होते। ऐसी संबंध बोधक देखिए, आगे पीछे, आगे पीछे, ये क्या है? ये मैं एग्जाम्पल लिया हूँ। संबंध बोधक बहुत सारे संबंध वर्ड होते हैं। संबंध बोधक है क्या, समझ लीजिए, आप समझ जाएंगे। एक तरह से ये प्रीपोजिशन टाइप के वर्ड होते हैं। जैसे बिल्डिंग के आगे दुकान है, तो बिल्डिंग और दुकान के बीच संबंध बता रहा कि बिल्डिंग और दुकान के बीच क्या रिलेशन। बिल्डिंग के आगे दुकान है, मतलब दुकान के पीछे बिल्डिंग है। दुकान और स्कूटर के बिना मेरा काम नहीं चल सकता, तो स्कूटर और मेरा काम, इसके बीच संबंध बता रहा। तो जो संबंध बोधक होते हैं, एक तरह से प्रीपोजिशन जो होते हैं, वो क्या होते हैं? वो अविकारी होते हैं, उसमें भी चेंज नहीं होता। कोई भी व्यक्ति हो, सबके लिए वही लगेगा। बिल्डिंग के लिए भी आगे लगेगा, रोहन के लिए भी आगे लगेगा और रोशनी के लिए भी आगे लगेगा, सबके लिए आगे। इसी तरह सबके लिए पीछे।
समुच्चय बोधक देखिए, समुच्चय बोधक भी क्या होते हैं? अविकारी। अथवा देख लीजिए, राम और श्याम, राम तथा श्याम मार्केट जा रहे हैं, रोशनी तथा गीता मार्केट जा रहे हैं, तथा में चेंज नहीं हुआ। ऐसा नहीं कि राम तथा श्याम है और रोशनी तथी गीता, ऐसा तो नहीं कि तथा का तथी हो जाएगा, तथा तथा ही रहता, अथवा अथवा ही रहेगा। ये क्या है? समुच्चय बोधक, मतलब दो सेंटेंस को जोड़ते हैं या दो शब्द को जोड़ते हैं, दो शब्द को जोड़ते हैं। विस्मयादि बोधक क्या होता है? विस्मयादि बोधक होता है आह, आहा, उफ, ये सब जो शब्द हैं जिसमें आश्चर्य का भाव होता है वो विस्मयादि बोधक होते हैं। ये भी क्या है? अविकारी, ये सब के साथ अविकारी होते हैं। तो इसमें नाम पूछ लेगा क्वेश्चन में कि क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, इसमें एक दे देगा विकारी, बाकी अविकारी, तो आपको छांटना पड़ेगा विकारी। तो आप छांट लेंगे, आप जान गए हैं कि विकारी होते हैं सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण, क्रिया। अविकारी होता है क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक, विस्मयादि बोधक। अब इसी को जो अविकारी होते हैं अव्यय बोलते हैं, अव्यय अविकारी को बोलते हैं। अव्यय क्या होता है? अविकारी, जो चेंज नहीं होता। तो कौन कौन चेंज नहीं होता? क्रिया विशेषण, संबंध, समुच्चय और विस्मयादि बोधक। अव्यय का एक टाइप होता है निपात अव्यय। निपात अव्यय होता है जिसमें विशेष बल देते हैं, जैसे तुमको करना ही होगा, तुमको ये काम करना ही होगा, मैं भी चलूँगा, वो तो सुनता ही नहीं। तो जो ही है, भी है, तो इस तरह के जो वर्ड हैं ये क्या विशेष बल देते हैं, इसको बोलते हैं निपात अव्यय, निपात अव्यय। चलिए आप कुछ उदाहरण समझ लेते हैं। कंसेप्ट तो हमने पूरा समझ लिया, शब्द भेद हमने उत्पत्ति के आधार पर देखा, तत्सम तद्भव, देशज विदेशज, रचना के आधार पर देखा, यौगिक रूढ़ योग रूढ़, अर्थ के आधार पर देखा, एकार्थी अनेकार्थी, समानार्थी विपरीतार्थी, और प्रयोग के आधार पर देखा विकारी और अविकारी। फिर विकारी की भी टाइप्स देखे, सर्वनाम संज्ञा क्रिया विशेषण, अविकारी के भी टाइप देखे, क्रिया विशेषण संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। तो चलिए चलिए अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं मित्रों। तत्सम तद्भव के, तत्सम से जो हिंदी में आए कैसे कन्वर्ट होके आए। आम्र का आम है, उष्ट्र का ऊँट है, चंचु का चोंच है, त्वरित का तुरंत है, श्लाका का सलाई, चतुष्पदी का चौकी, उद्दर्तन उबटन, खरपर खप्पर या खपरा, तिक्त का तीता, गोमल का देखिए गोबर, घोटक का देखिए घोड़ा, पर्यक पलंग, भक्त भात, हरिद्रा भक्त का भगत भी है, कहीं कहीं भात भी मिलता है, तो भक्त का भात या भगत, हरिद्रा का हल्दी, सपत्री सौत, सूची सुई, सत्तू सत्तू, क्षीर खीर, क्षीर और खीर, क्षीर सागर आप सुने होंगे। तो मित्रों आगे देख लीजिए, कुछ और लिस्टिंग है आपके लिए जो एग्जाम में आ सकता है। गवार ग्रामीण, गड्ढा गर्त, गधा गर्दर, ये सब पढ़ लीजिएगा आप, ये इंपॉर्टेंट है याद करने वाले। आगे चलते हैं, विदेशज सब समझिए, विदेशज के उदाहरण देख लीजिए। मैंने कहा ना कि कुछ शब्द जो है विदेशों से आए, देखिए यहाँ पे उत्पत्ति के आधार पर देशज और विदेशज। तो देशज का क्वेश्चन नहीं पूछता कि किस बोली से आए, निमाड़ी से आए, मालवी से कि बुंदेलखंडी से, पर विदेशज का पूछ लेता है। तो कुछ जो कॉमन है वो देख लीजिए, अंग्रेजी के देख लीजिए।
कॉलेज है, पेंसिल है, रेडियो है, टेलीविज़न, डॉक्टर, ये सब क्या है? अंग्रेजी के हैं, पढ़ लीजिएगा लिस्ट आप पूरी। फारसी का देख लीजिए, अनार, चश्मा, जमींदार, दुकान। अरबी देख लीजिए, औलाद, अमीर, कत्ल, कलम। तुर्की, कैंची, चाकू, तोप, बारूद। पुर्तगाली की देख लीजिए। इसी तरह फ्रांसीसी है, पुलिस, कार्टून, इंजीनियर। चीनी का देख लीजिए, तूफान, लीची, चाय, पटाखा। यूनानी देख सकते हैं आप, जापानी देख लीजिए, रिक्शा। तो ये रिक्शा वर्ड जापान से आया, आपको पता होना चाहिए। तो ये सब क्या है? विदेशज के उदाहरण हैं। विकारी शब्द की डेफिनेशन बहुत अच्छे से लिख दी गई है आपके लिए। जिन शब्दों का रूप परिवर्तन होता रहता है वे विकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे कुत्ता, कुत्ते, कुत्तों, मैं, हम, मुझे, हमें अच्छा खाता है, खाती, ये सब क्या है? ये विकारी हैं। और विकारी शब्द कैसे परिवर्तन होता है मैं समझा लिया हूँ आपको, फिर से आप समझ लीजिए एग्जाम्पल से। लड़का खेलता है, लड़की खेलती है, लड़का खेलता है, लड़के को खेलने दो। देखिए खेल जो शब्द है कहाँ कहाँ कन्वर्ट हो रहा, खेलता है, खेलती है, खेलने दो, है खेलते, तो ये क्या है? ये हो जाएगा विकारी। अविकारी क्या है? जो बदलता नहीं, जिसे अव्यय भी बोलते हैं। जैसे यहाँ वहाँ, प्रतिदिन, बिना, परंतु, ये सब क्या है? अविकारी है। इनमें कौन कौन से आते हैं? क्रिया, विशेषण, संबंध, समुच्चय और विस्मयादि बोधक। फिर इसी को प्रयोग के आधार पर अगर हम कहें, प्रयोग के आधार पर इसको और हम कन्वर्ट करने की कोशिश करें, वर्गीकृत करने की कोशिश करें, तो कुल कितने हो गए? दोनों को मिला दीजिए विकारी अविकारी, तो आठ हो गए। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, और फिर चार इसके हो गए, क्रिया, विशेषण, संबंध, समुच्चय और विस्मयादिबोधक। लास्ट के जो चार हैं वो क्या हैं? अव्यय हैं, वो चेंज नहीं होते। तो कुल कैसे कह सकते हैं आप? कुल कह सकते हैं हिंदी में पद पांच प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और अव्यय। अव्यय में लास्ट के चारों आ गए। तो मित्रों चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्या पढ़े हैं। चलिए शब्द विचार हमने किया, शब्द विचार, शब्द विचार में हमने पढ़ा शब्द भेद, शब्द भेद में पढ़ा कि चार तरह के होते हैं, उत्पत्ति के आधार पर, रचना के आधार पर, प्रयोग के आधार पर, अर्थ के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर तत्सम तद्भव, देशज विदेशज। हमने उदाहरण देखा तत्सम का आम्र तद्भव, आम देशज लोटा और विदेशज कचहरी। शब्द भेद में हमने रचना के आधार पर देखा यौगिक रूढ़, योग रूढ़। रूढ़ का देखिए घर देवालय हो जाएगा, यौगिक और दशानन है, लंबोदर है, त्रिलोचन है, ये क्या हो जाएंगे? योग रूढ़ हो जाएगा। अर्थ देखिए, अर्थ के आधार पर सार्थक निरर्थक के अलावा एकार्थी, अनेकार्थी, समानार्थी और विपरीतार्थी, इनकी अलग लिस्ट हम पढ़ेंगे। और प्रयोग के आधार पर विकारी अविकारी, प्रयोग के आधार पर विकारी और अविकारी। विकारी में देखिए सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण, क्रिया, ये बदल जाते हैं शब्द, इसलिए विकारी बोलते हैं। अविकारी कभी नहीं बदलते, हर सेंटेंस में वैसे ही रहते हैं। क्रिया, विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय और विस्मयादि बोधक, इन्हीं को अव्यय भी बोलते हैं। निपात अव्यय क्या है? जो बल देते हैं, जिसमें ही, भी, तो, जैसा भी हो, मैं तो चलूँगा ही, उसे करना ही होगा ये काम, ऐसा। कुछ उदाहरण देख लीजिए तत्सम तद्भव के, ये इसको रट लीजिएगा। विदेशा शब्द के कुछ उदाहरण देख लीजिए। और हाँ, एक बात और इंपॉर्टेंट है कि अगर आप क्लब करना चाहें सबको टोटल पद हिंदी में, तो कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के। क्लब कर दें, इकट्ठा कर दें तो, क्योंकि जो लास्ट में चार है ना, क्रिया विशेषण संबंध समुच्चय विस्मयादि, ये क्या है? ये अव्यय है। तो अव्यय के साथ अगर आप देखेंगे तो पांच ही प्रकार के हैं, अदरवाइज आठ प्रकार के हैं प्रयोग के आधार पर। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। तो मित्रों सबसे इंपॉर्टेंट है तत्सम तद्भव, ये पूछ लेता है कि बार, इसका आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट लिस्टिंग मैं आपके लिए ला दिया हूँ। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगले लेक्चर में।